नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका नवी निकर कल्चर एंड फार्मिंग यूट्यूब चनल पर जो भी किसान भाई नए है वो चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकिन को दबाना ना मुद्ध दोस्तो आज हम चर्चा करेंगे बीडियो प्चार के बारे में औ तो इस प्रोड़क्ट के पूरी जानकारी के लिए बिना एस्किप किये वीडियो को अंतर तक देखें तो आएए आते हैं अपने विशय की ओर दोस्तो केड इसपिट अब ब्रांड कंपनी के डिला एगरू जिसे किसान भाई केड एगरू के नाम से भी जानते हैं यह इसक दोस्तो इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए देखते हैं यह वीडियो कैडिला एगरू द्वारा निर्मित कैड स्पीड अप अपनी तरह का पहला जैविक प्रड़क्ट है जो की जीवानों आधारित MBA टेकनलोजी का उपयोग करता है और जो बाजार में उपलब्ध अन्य बिजोप्चार उत्पादों की अपेक्षा ज्याधा प्रभावशाली दोक्टर सार में जो है यह जो है जो है अलमस है वो यह त झ्री एमथ के साफ से डाला है और ढदग सकते हो के इसमें जो है अलका सा है ला जो है आपको पूर सिंपल कुछ भी निखाना है इसको आगे निकाँ दो और यह निखादे लिजसे आप को स्फीम का प्रशभेह स्पीड अप से उप्चारित करने पर बीज के चारों हो एक सुरक्षात्मक शेत्र या कवच का निर्माण होता है यह कवच कई रोगजनक फंगस यानि फफूंदों से बीज की सुरक्षा कर अंकुरन प्रतिशत में बढ़ोतरी करता है स्पीड अप स्वस्थ अंकुरन और जोरदार वृध्धी के साथ अंकुरन दर को भी बढ़ाता है स्पीड अप में कुछ ऐसे संयोजन है कि जो अंकुरन प्रतिशत के साथ साथ पौध वृध्धी और रोग प्रतिरोधक शंता भी बढ़ाता है Here in R&D we have developed one seed treatment product which is first-in-class product where we have used the MBA technology MBA technology helps in better seed germination as well as it protects the seed from the different soil-brown pathogen In CAD Agro Lab, we have made a product called CAD Speedup which means fast germination, uniform growth and dual activity of protection plant protection is good for that CAD Speedup works on MBA technology which gives organic seed coat well as well which is the product that is distributed in which it can be used to be used Guys, this was a small clip video which we have put on our YouTube account which means that you can learn more about CAD speedup and learn more about it Guys, let's talk about this technique नेकल के बारे में दोस्टो इसमें कोई भी टेकनिकल अवेलेबल नहीं है यह क्यूंकि बाय। ईक्निकल भिजक चारा के इसमें बेक््टेरियां के साथ में में बेड्य टिक्टिक्न लोगे आतार पर इसे बनाया गया है उतके हैं साध揚ाशेते ङृविएक सोया बिन, मूंग, अरहर, गेहूं, चना, कापास, धनिया इन फसलों में कर सकते हैं दोस्तो यह प्रोड़क्ट इन्ही फसलों के लिए रिकमेंडेट है तो मेरा आप से है निवेदन है कि आप इन्ही में इसका बिजुपचार करें अन्ही फसलों में बिजुपचार करने से पहले आप केड़ एगरो के जो डॉक्टर हैं आपके चेतर में आते हैं उनसे है जानकारी लिए उसके पश्चाती इसका उप्योग आप अन्ही फसलों में करें दोस्तों अब बात करते हैं केड़ स्पीड अप से बिजुपचार करने में आपको क्या-क्या फायते होते हैं तो यह मिट्टी और बीज की रोग जनकों के विरुद्ध अंकुरुत होने वाले बीजुदधा अंकुरों की सुरक्षा करता है यह रोग जनकों को नश्ट करता है साथ-साथ बीज में के अंकुरन में व्रथी करता है और फली की फसल में नाडुशरन को बढ़ाता है केड़ स्पीड अप से बिजुपचार करने से प्रतिकुल परिस्तियों में एक समान फसल होती है दोस्तों यह थे केड़ स्पीड अप से बिजुपचार के फायदे अब बात करते हैं इसके बिजुपचार की विदी के बारे में किसान भायो यह एक मात्र इसा प्रोड़क्ट है जिसके द्वारा आप बिना पाने से बिजुपचार करते हैं इसका आपने थोड़ा सा क्लिप हमारी इसी वीडियो के सुरुवाती अवस्था में देखी है दोस्तो इसकी बीजुब चार की विद्धी बहुत ही सरल है यह बता गई क्रोप में 4 एमिल प्रतिक किलो की दर से जाएगा आपको बस बीज के ऊपर इसको 4 एमिल प्रतिक किलो की दर से डालना है और थोड़ा सा बीज को हिलाना है यह इमबी टेकनोलोजी के आतार पर बनावा है यह तुरंत सभी बीजों में मिल जाता है और चंद सेकेंडों में हर सुख भी जाता है इसकी अधिक जानकर एक लिए मैं आपको एक और क्लिप वीडियो दिखाने वाला हूँ अधिक जानकर एक लिए इस वीडियो को आप अन्त तक जरूर देखें करीब आदक लो एक पाउच सीड है एक पाउच सीड में हमने सिर्फ दिर सो दो एमिल मिलाया है प्रस दो जाओ गया है यह यह सीड कोड हो गया है अगरा आपको अब इसको हम इसमें निकालते हैं यह बिना पाने के सीड यह आपने है यह मटर का भी है यह टोटल केमिकल क्री है इसमें कोई केमिकल नहीं है और इसको हाथ मठा सकते हैं अभी हमने दो मिट पहले किया और फूरा सूख गया यह देखिया तो दोस्तों यह था वह वीडियो जिसके दोर आपको केड़ स्पीड अप से भी जुपचार की वीदी को समझने में थोड़ी आसानी हो अब बात करते हैं यह कौन कौन सें पेकिंग में मार्केट में अवैलीबल हो जाएगा तो यह 500,5 L, 7 MO अदा लिटर आपको मार्केट में अवैलीबल हो जाएगा दोस्तों कैसा लगा है वीडियो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीज़ेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना बोले इस ही रोचक वीडियो को देखने के लिए देखते रहें नवी अगर कल्चर एंड फार्में यूटूब चैनल जै जवान जै किसान